Hello friends, मैं हूं अजीज शेख, आप देख रहे हैं movies talk movie explain channel, जिस पर आज मैं बात करने वाला हूं फिर से मार्वल लेजेंड्स की सीरीज के एपिसोड नंबर फाइव के बारे में। और इस बार ये कहानी है हेलमेट Zemo के कैरेक्टर की, कि कैसे इस कैरेक्टर ने अपने खुद के बलबूते पर अवेंजर्स की टीम को अलग करवा दिया था और ऊपर से इतने खतरनाक विलन को फिल्म के एंड में मारा नहीं गया बल्कि ब्लैक पैंथर ने बचा लिया था, जिसका रिजल्ट अब हमें Falcon and the Winter Soldier की सीरीज में देखने मिलेगा। यानी कि Zemo जो इस सीरीज में क्या करेगा क्या नहीं, उसकी डिटेल तो सीरीज को देखने के बाद ही पता चलेगी। लेकिन उससे पहले मुझे लगता है फैंस को इस कैरेक्टर की स्टोरी का भी पता होना चाहिए, वो भी काफी डिटेल में, जो मैं इस वीडियो में ऑलरेडी आपको देखकर पूरी तरीके से अपडेट कर दूंगा, ताकि आपको एमसीयू के यूनिवर्स की इस कैरेक्टर की ओरिजिन जानने के लिए दो फिल्में फिर से रिवाइज ना करना पड़े, जिनमें से एक फिल्म एज ऑफ अल्ट्रॉन है और दूसरी Captain America सिविल वॉर। लेकिन सिविल वॉर फिल्म के बाद हमने हेलमेट Zemo के कैरेक्टर को एमसीयू के यूनिवर्स में फिर कभी वापस रिटर्न आते हुए देखा भी नहीं, और ऊपर से ये कैरेक्टर उस फिल्म के एंड में प्रिजन में होता है। तो देखना इंटरेस्टिंग ये भी होगा कि ये कैरेक्टर उतनी हाईटेक फैसिलिटी से कैसे बचकर निकल कर आ गया या फिर उसे छोड़ दिया गया, अब पता नहीं, क्योंकि गेस कुछ भी लगाया जा सकता है, जिनमें से ज्यादातर तो फैंस का गेस यही है कि इसके पीछे का सबसे बड़ा रीजन थैनोस का फिंगर स्नैप हो सकता है, जिसके कारण से Zemo को उस फैसिलिटी से निकलने में काफी ज्यादा आसानी हुई होगी। बाकी फिंगर ब्लिप का मुझे पता नहीं। तो अब चलिए ज्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए इस कैरेक्टर की पूरी की पूरी डिटेल्स में घुसते हैं, यानी कि ये वीडियो पूरी तरीके से स्पॉइलर से भरी हुई है, जिस बात को आपको ध्यान में रखना चाहिए। और इसके अलावा एक छोटी सी रिक्वेस्ट जो है इस चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, तो बात करें हेलमेट Zemo के कैरेक्टर के बारे में, तो इस कैरेक्टर को एमसीयू में इंट्रोड्यूस फिल्म सिविल वॉर से करवाया गया था, जिसकी स्टोरी का connection Avengers Age of Ultron film से भी है, खास करके फिल्म के एंड में हुई सोकोविया की वो जबरदस्त बैटल की वजह से, जिसके कारण से हेलमेट Zemo ने एमसीयू के पूरे के पूरे यूनिवर्स को ही बदल दिया। जी हाँ, ये कहना बिल्कुल सही रहेगा कि हेलमेट Zemo की वजह से ही एमसीयू के यूनिवर्स में स्पाइडरमैन, एंटमैन और ब्लैक पैंथर के अलावा ब्लैक पैंथर के पूरे के पूरे यूनिवर्स को इंट्रोड्यूस करवाया गया, खास करके वकांडा। और हाँ, ये भी भूलना नहीं चाहिए कि वकांडा में ही बकी को पूरी तरीके से ठीक कर दिया गया, वरना कैप्टन अपने दोस्त को लेकर ऐसे ही भटकते रहते और बाद में कहीं ना कहीं टोनी स्टार्क उसे अपने हाथों से मार देता, अगर बकी पर कंट्रोल नहीं किया जा सकता तो, जिसका रिजल्ट अब हम सभी फैंस के सामने है कि विंटर सोल्जर खुद को संभालने में कितना ज्यादा सक्सेस हुआ है। और हाँ, शूरी की मेहनत ने भी रंग लाई है। और इसके अलावा हेलमेट Zemo ने अवेंजर्स जैसी टीम को भी तोड़ दिया था। और इसके अलावा जब उसे एंड में प्रिजन में रखा गया, जहाँ पे एवरेट के रॉस हेलमेट को यही ताना मारते हैं कि वो अपने मिशन में फेल हुआ, तो हम वहाँ पर हेलमेट के चेहरे पर एक काफी अच्छी मुस्कान देख सकते हैं, जिसका मतलब यही है कि वो जो चाहता था उसने वो कर दिया, यानी कि वही सुपर हीरोज की टीम को अलग करना, जिसका फायदा आगे चलकर थैनोस को बहुत ही ज्यादा हुआ, क्योंकि एज ऑफ अल्ट्रॉन की ही तरह यहाँ पर सुपर हीरोज की टीम इस बार केयरलेस नहीं बल्कि पूरी तरीके से बिखर चुकी थी, जिसके बाद अवेंजर्स एंड गेम फिल्म में सभी ने एक साथ मिलकर थैनोस को हराया। लेकिन उन सब में एक बहुत ही अच्छा खासा टाइम पीरियड निकल गया था। यानी हेलमेट Zemo का असर एमसीयू के यूनिवर्स पर काफी लंबा रहा था। Thanks to helmet Zemo, जिसने ये सब कुछ बिना किसी सुपर पावर्स के किया था। कैसे? तो चलिए अब उन पूरी की पूरी डिटेल्स पर आते हैं, जिस डिटेल में मैं सबसे पहले बात कर लेता हूँ सिविल वॉर फिल्म के उस डिलीटेड सीन के बारे में, जिस डिलीटेड सीन में हमें विंटर सोल्जर की एक कोड बुक किसी माफिया के ऑक्शन में दिखाई जाती है, जहाँ बैरन Zemo काफी आसानी से पहुंच जाता है और सभी को गैस की मदद से बेहोश कर कर वो वहां से उस हाइड्रा की लिखी गई कोड बुक को अपने साथ ले जाता है। लेकिन फिल्म में सीन को ना डालकर ये बात बिल्कुल क्लियर कर दी गई थी कि सीन का कोई मतलब नहीं बनता, लेकिन अब उस सीन में हेलमेट Zemo है, इसलिए उस पर मैंने बात कर कर आपको वो डिटेल दे दी है। और अगर फिल्म की बात करें तो सिविल वॉर फिल्म में हेलमेट Zemo को वो बुक हाइड्रा के काफी पुराने एक्स मिलिट्री ऑफिसर के पास मिलती है, जिनका नाम क्रिपू है, जिसे ट्रैक डाउन कर कर पकड़ने के बाद विंटर सोल्जर की बुक तो उसे मिल जाती है, लेकिन हेलमेट को बाकी दूसरे सुपर सोल्जर्स का पता ठिकाना नहीं मिलता, जो बाद में उसे बकी खुद बताता है, क्योंकि वहां पर Zemo को वो फुटेज भी चाहिए होती है जिनसे वो एक काफी बड़ा ब्लास्ट करता है, यानी कि अवेंजर्स की टीम को अलग करता है। लेकिन उन सबसे पहले Zemo अपनी प्लानिंग को पक्का करता है कि वो कैसे इन सुपर हीरो से बदला लेगा, क्योंकि वो एक आम इंसान है और आम इंसान सुपर हीरो से जाकर ऐसे ही दो चार हाथ कर कर जीत नहीं सकता। ऐसे में एक काफी तगड़ी प्लानिंग ही उसके मिशन को अंजाम दिला सकती है, जो हमें Zemo एमसीयू के इस यूनिवर्स की फिल्म सिविल वॉर में करते हुए नजर आता है। जैसे कि इस बुक को हासिल करने के बाद उसका अगला टारगेट बकी यानी कि विंटर सोल्जर तक पहुंचने का होता है, और इसके लिए Zemo एक बम प्लांट करता है, वो भी वेनिया की एक काफी बड़ी मीटिंग के दौरान, जहां पर सभी स्टेट्स के काफी नामी ग्रामी लोग आए होते हैं, जिनमें तचाला के पिता भी शामिल थे और अनफॉर्चुनेट उनकी मौत वहां पर हो जाती है। और टीवी पर न्यूज या फिर कहूँ Zemo के प्लान के अकॉर्डिंग बकी उसका शिकार बनता है, क्योंकि वहां पर नाम या फिर कहूँ वीडियो में फुटेज बकी की ही दिखाकर उसे ही फ्रेम किया जाता है। ऐसे में आयरन मैन की नजर में बकी और भी काफी ज्यादा आ जाता है, और हाँ ब्लैक पैंथर के भी, जिसकी वजह से बकी को काफी हाई सिक्योरिटी में कैप्चर भी कर लिया जाता है, जहाँ जाना किसी भी आम इंसान के बस का नहीं। लेकिन ये Zemo है जो फुल प्रूफ प्लान के साथ आया है, जिस प्लान में बैरोन डॉक्टर थियो से जाकर मिलता है, जिस डॉक्टर के कैरेक्टर का रोल प्ले इस फिल्म में जो रूसो ने प्ले किया था। खैर तो Zemo की दोस्ती डॉक्टर थियो से अच्छी हो जाती है और बदले में डॉक्टर थियो को मिलती है मौत, और उनकी आइडेंटिटी को पूरी तरीके से Zemo अपनाकर उस काफी हाईटेक फैसिलिटी में पहुंच जाता है, क्योंकि डॉक्टर थियो को यूएस की तरफ से बाकी को ही चेक करने के लिए भेजा गया था कि उसका दिमाग जगह पर है भी या नहीं। और Zemo का प्लान डॉक्टर थियो की जगह पर वहां पर पहुंचकर बाकी का दिमाग खराब करना है, यानी कि उसे पूरी तरीके से रिबूट कर कर अपने कंट्रोल में लाने का, जहां जाकर Zemo पहले तो सिस्टम को हैक करवाता है और फिर सिक्योरिटीज के सारे के सारे डोर्स को लॉक करवाकर वो बकी को कोड बोलकर अपने कंट्रोल में ले लेता है। और बाकी काफी बड़ी फाइट्स के बाद बकी कैप्चर भी हो जाता है, लेकिन इसी बीच Zemo को जो चाहिए था वो उसे मिल जाता है, यानी कि सुपर सोल्जर्स की लोकेशन, क्योंकि यहाँ तक हमारे सुपर हीरोज को यही लगता है कि Zemo का मिशन हावर्ड स्टार्क की सुपर सीरम से बनाए गए सोल्जर्स को जिंदा कर कर दुनिया में तबाही लाने का है, लेकिन असल में होता कुछ और है, जहाँ आयरन मैन, Captain America और बकी के पहुंचने के बाद हमें पता चलता है, और हाँ ब्लैक पैंथर भी वहाँ पर चोरी से पहुंच जाता है। तो अब आते हैं फिर से पॉइंट पर, जहाँ हमें पता चलता है कि Zemo वहाँ पर पहुंचकर सारे के सारे उन सुपर सोल्जर्स को मार चुका है और वो वहाँ पर वेट इन्हीं तीनों के आने का कर रहा था ताकि वो आयरन मैन को बता सके कि उसके माता पिता की मौत एक्सीडेंट में नहीं बल्कि बकी के हाथों हुई है। और इसका पता स्टीव को भी बहुत अच्छी तरीके से था। और फिर क्या, इतना सुनने के बाद ही आयरन मैन पूरी तरीके से चार्ज हो जाता है और सीधे स्टीव और बकी से फाइट करना शुरू कर देता है। और एंड के रिजल्ट में क्या होता है वो चीज मैं आपको ऑलरेडी इस वीडियो के स्टार्ट में एक्सप्लेन कर चुका हूँ। बट ये नहीं कि उस फाइट को शुरू करवाने के बाद Zemo सीधे खुद का सेक्रीफाइस करने के लिए चला जाता है, यानी कि वो गन पॉइंट कर कर खुद को मारने वाला होता है, जहां मरने से पहले वो अपनी सारी डिटेल तचाला को बहुत ही अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करता है कि उसने ऐसा सब कुछ क्यों किया, जिसके बाद तचाला को भी यह एहसास हो जाता है कि सिर्फ बदला लेना ही एकमात्र ऑप्शन नहीं होता, इसलिए वो बकी को माफ कर कर सीधे आगे बढ़ जाता है, जैसे कि बकी की मदद कर कर वो उसे एक अच्छा इंसान बनाए, जो कि ऑब्वियसली अब बकी एमसीयू के यूनिवर्स में है। और Zemo के भी कैरेक्टर की बात करें तो वो पहले से बुरा नहीं था, बल्कि हालात ने उसे बना दिया। लेकिन उसकी बैक स्टोरी को समझने से पहले आपके दिमाग में ये चीज भी चल रही होगी कि Zemo की प्लानिंग इतनी ज्यादा परफेक्ट कैसी थी। वेल, फिल्म में ये भी बात बताई जाती है कि वो सोकोविया की इंटेलिजेंस ब्यूरो में काम करता था, यानी कि काफी पहुंचा हुआ खिलाड़ी, जिसका मकसद फिलहाल तो सोकोविया में ऐसा बिल्कुल भी नहीं था, बल्कि वो अपनी एक सिंपल और काफी हंसती खेलती जिंदगी बिता रहा था अपनी फैमिली के साथ, जिस फैमिली में उसकी वाइफ और बच्चे भी थे। और तब Zemo सुपर हीरोज को भी बहुत ज्यादा पसंद करता, यहाँ तक कि उसका भरोसा उन लोगों पर बहुत ज्यादा था। और बैरन का बेटा आयरन मैन का बहुत बड़ा फैन। और जब सोकोविया पर अल्ट्रॉन ने हमला किया तब भले से ही अवेंजर्स ने मिलकर पूरे सोकोविया की सिटी को खाली करवाया था, लेकिन उस बीच भी उन्हें सुपर हीरोज की वो बैटल देखनी थी जिसे Zemo और उसकी फैमिली बाकी दूसरों की तरह कई किलोमीटर्स दूर से देख रहे थे। और उसका बेटा आयरन मैन को ही देखकर बहुत ज्यादा खुश हो रहा था। और फिर टोनी स्टार्क का एक प्लान उस पूरे के पूरे हवा में उड़ते हुए शहर को ही टुकड़ों में बदलकर अर्थ पर नीचे गिराने का था। और ऐसा हुआ भी, जिन काफी टुकड़ों के गिरने की वजह से कई सारे बेगुनाह लोग मारे गए, यानी कि सिविलियंस, जिनमें Zemo का परिवार भी था, जिनकी डेड बॉडीज ढूंढने को Zemo को पूरे दो दिन लगे। और जब तक उसने होश संभाला तब तक सारे के सारे अवेंजर्स अपने घर जा चुके थे। ये दर्द Zemo को बहुत ही ज्यादा सता रहा था, जिसके बाद Zemo ने अवेंजर्स से बदला लेने का सोचा, लेकिन इसके लिए उसे एक परफेक्ट प्लान चाहिए था ताकि वो उसी प्लान के अकॉर्डिंग इन सुपर हीरोज को सबक सिखाए। यानी कि Zemo क्लियरली यही चाहता था कि सुपर हीरोज आपस में ही लड़कर मारे जाए, लेकिन Zemo का वो प्लान कुछ हद तक पास था, क्योंकि एंड हम सभी फैंस को पता है। बाकी अभी की सिचुएशन में या फिर कहूँ सिविल वॉर के उस एंड के सीन में Zemo कहाँ था और किस सिचुएशन में था उसकी डिटेल तो मैं आपको इस वीडियो के स्टार्ट में ऑलरेडी दे चुका हूँ। यानी अब देखना इंटरेस्टिंग ये होगा कि Zemo Falcon and the Winter Soldier की सीरीज में क्या करेगा और उसने कुछ प्लान्स भी बना रखे हैं या नहीं। और सबसे बड़ी बात कि क्या वो Falcon and the Winter Soldier की सीरीज में एज ए विलन प्रेजेंट किया जाएगा या फिर एक एंटी हीरो। वेल तो ये थी सारी की सारी डिटेल्स एज ऑफ अल्ट्रॉन और सिविल वॉर फिल्म की हेलमेट Zemo की स्टोरी से रिलेटेड, जिसे मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ एमसीयू के यूनिवर्स से ही निकाल कर बताया है, ना कि कॉमिक बुक से, क्योंकि कॉमिक बुक के Zemo की कहानी बिल्कुल अलग है और ऑफ कोर्स कॉमिक बुक के कैरेक्टर की भी, जिस पर फिर कभी बात की जाएगी। लेकिन फिलहाल तो हेलमेट Zemo की इस एमसीयू की ओरिजिन को लेकर अब आपकी क्या राय है उस बारे में मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। क्या आप इस कैरेक्टर को अब एमसीयू के यूनिवर्स की फैल्कन एंड द विंटर की सोल्जर की सीरीज में देखने के लिए कितने ज्यादा एक्साइटेड है, क्योंकि अब ये कैरेक्टर एमसीयू के यूनिवर्स में एक प्रॉपर Zemo बन चुका है जो शायद पहले से और भी काफी ज्यादा डेडली होगा। लेकिन ट्रेलर में देखकर ये बात भी पता चलती है कि Zemo अपने परिवार को बिल्कुल भी नहीं भूला, इसलिए वो सोकोविया के उस मॉन्यूमेंट पर जाकर अपने शहर और ऑफ कोर्स अपनी फैमिली को ट्रिब्यूट देता है। लेकिन बाकी डिटेल्स तो अब उस सीरीज को देखने के बाद ही पता चलेगी, जिसका मैं तो काफी बेसब्री से वेट कर रहा हूँ और ऑफ कोर्स मार्वल फैंस भी। तो अब अगर आपको मेरी ये वीडियो जरा सी भी पसंद आई है तो मेरे इस वीडियो को तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है इस टाइप के कंटेंट को अपने चैनल पर कंटिन्यू रखने की। और अब चलिए खत्म करते हैं वीडियो को यहीं पर। मैं हूं अजीज शेख, आप देख रहे थे movies talk movie explain channel, जिसे अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में बने हुए इस बेल आइकन के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। इससे होता यह है कि मैं अपने चैनल पर जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करता हूँ आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती है। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और मैं मिलूंगा जल्दी आपसे दूसरी किसी वीडियो में किसी और फिल्म या फिर किसी और सीरीज के एक्सप्लेनेशन के साथ। तब तक के लिए तो आप मेरे चैनल के बाकी दूसरे वीडियोस को एंजॉय कीजिए और टिल देन बाय।